हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि हमें पता है कि Iran और Israel के बीच में रिलेशन बेहद खराब है और ये रिलेशन इतने खराब हैं कि अगर Iran को मौका मिले तो वो Israel एज एन कंट्री को ख़त्म कर देगा और ऐसा ही कुछ इरादा रखता है Israel भी Iran के बारे में। Benjamin Netanyahu multiple times publicly ये माने हैं कि Israel एज एन कंट्री को सबसे बड़ा खतरा आज के डेट में Iran से है। अब Iran और Israel के बीच में रिलेशन इतने सालों से खराब है कि आप किस इंसिडेंट का जिक्र करें और किसका ना करें, ये बेहद मुश्किल हो जाता है। लेकिन हम कह सकते हैं कि जो रीसेंट ट्रिगरिंग पॉइंट है Israel और Iran के बीच में, वो हुआ इसी महीने के एक और दो तारीख को, जब Damascus Syria में Iran के कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक किया जाता है, जिस अटैक में सात हाई रैंकिंग Iranian ऑफिशियल्स की इसमें जान जाती है। उसके बाद Iran के सुप्रीम लीडर यानी अली खुमेनी, उनका स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि Iran के कॉन्सुलेट पे जो अटैक हुआ है उस अटैक का बदला लिया जाएगा। इसी में आगे बढ़ते हुए लेटेस्ट जो जानकारी हमारे पास है उसके हिसाब से Iran ने लगभग कुछ 300 से अधिक Drones और missiles दागे हैं Israel के ऊपर। इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे और हम ये भी जानेंगे कि खास करके वेस्टर्न कंट्रीज का क्या रिएक्शन आया जब उनको ये मालूम पड़ा कि Iran लगभग कुछ 300 से भी अधिक missiles और Drones को दागे हैं Israel में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। और जैसा कि मैं तकरीबन हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ को समझें या पढ़ें तो हम काफ़ी न्यूट्रल पर्सपेक्टिव रख के समझें और पढ़ें ताकि हमें समझ अच्छे से आए। लेकिन एक जो मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि जब से Iran और Israel के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ तो इसका असर भी भारत पे पड़ा है। अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के कमेंट सेक्शन में लोग अपने अपने हिसाब से एक दूसरे को अब्यूज करते हैं और हम ये भूल जाते हैं कि जिसको हम अब्यूज कर रहे हैं वो भी भारतीय हैं। Iran, Israel या पैलेस्टीन, ये सब मुद्दे काफी कंट्रोवर्शियल हैं और ये सब मुद्दे को सॉल्व करना इतना आसान नहीं है। और उसके बाद मिडिल ईस्ट में जितने कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, अगर आप उसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे जानकारी मिलेंगे जिसमें आपको मालूम पड़ेगा कि अलग-अलग पावर हाउस है और बहुत सारे लीडर्स क्या है कि वो ये चाहते हैं कि कोई भी अगर मीटिंग हो तो उस मीटिंग का जो आउटकम हो वो आउटकम उनके हिसाब से हो। कहने का मतलब है कि ये जितना ऊपर से आसान या सिंपल दिखता है उतना एक्चुअली ये है नहीं, क्योंकि Israel को सपोर्ट बढ़ चढ़कर वेस्टर्न कंट्रीज करते हुए आए हैं और कहीं ना कहीं ये पूरा दुनिया जो है वो बहुत हद तक वेस्टर्न मीडियाज को ही कंज्यूम करता है और जो उनके आइडियोलॉजीज होते हैं उसी को सपोर्ट करता है। एक चीज का आप ध्यान रखिएगा कि जब भी यूएस किसी भी देश में अगर इन्वेड करता है तो बहुत ही पॉजिटिव वर्ड का इस्तेमाल करता है। कहने का मतलब है 2001 में जब यूएस इन्वेड किया था अफगानिस्तान को तो वो बार-बार एक वर्ड को यूज कर रहा था कि उनका जो इन्वेजन है वो एक्चुअली इन्वेजन नहीं है, वो टेररिज्म को खत्म करना है। वैसे ही अगर यूएस कभी भी कुछ चाइना के बारे में कहता है तो वो एग्रेशन वर्ड का यूज करता है। वैसे ही Israel जिस तरीके से गजा में अटैक कर रहा है इसको वो सेल्फ डिफेंस का नाम दे रहा। तो जियो में वर्ड्स का, ये स्टेटमेंट्स का एक अपना अलग महत्व हो जाता है और ये सारी बातें हमें तब समझ में आएगा जब हम बहुत ही डीप तरीके से चीज़ों को समझेंगे और पढ़ेंगे। क्योंकि ईरान ने Israel पे अटैक किया, इसलिए ईरान ने और भी वेस्टर्न कंट्रीज को ये धमकी दिया है कि अगर कोई भी फॉरेन नेशन Israel को अगर सपोर्ट करेगा तो उसका जो कॉन्सिक्वेंसेस है उस देश को वो भुगतना पड़ेगा। बीते कुछ सालों में रशिया हो गया या चाइना हो गया या नॉर्थ कोरिया हो गया या ईरान हो गया है, ये सब देश काफी क्लोज आए हैं। उसके पीछे का वजह है कि जिस तरीके से डायलॉग और डिप्लोमेसी फेल हुआ है, या हम कह सकते हैं जिस तरीके से यूनाइटेड नेशंस फेल हुआ है, ये सब बहुत बड़े वजह हैं। तो एग्जैक्टली ये कह पाना बेहद मुश्किल है कि रशिया, चाइना, नॉर्थ कोरिया बुरे हैं या यूएस, Israel या कुछ और वेस्टर्न कंट्रीज बुरे हैं। इस बीच में भारत जैसे देश के लिए काफी मुश्किल हो जाता है कि वो पोजीशन ऑफ न्यूट्रलिटी को मेंटेन कर सके। ऐसा क्यों? तो इसके पीछे का वजह है कि लगभग दस हजार या इससे भी अधिक जो भारतीय हैं वो ईरान में रहते हैं और उसके बाद कुछ अठारह हजार से भी अधिक लोग जो हैं वो Israel में रहते हैं। तो भारत ना तो बढ़ चढ़कर ईरान को क्रिटिसाइज कर सकता है, ना तो भारत बढ़ चढ़कर Israel को क्रिटिसाइज कर सकता है। उसके बाद Israel और रशिया के रिलेशन बीते कुछ सालों में काफी अच्छे हुए हैं। Israel और चाइना के बीच में जो रिलेशन है वो काफी अच्छा है। तो अगर आप देखेंगे कि अगर आप एक कंट्री को अगर आप क्रिटिसाइज करते हैं तो उसका जो रिएक्शन है वो रिएक्शन अलग-अलग कंट्रीज तक पहुंचता है। तो ये भी बहुत बड़ा वजह है कि क्यों भारत हर वक्त डायलॉग और डिप्लोमेसी को ही सपोर्ट करता है instead of war. As per report Iran ने लगभग 300 से अधिक Rockets और Drones को दागे हैं, जिसके बारे में Israel का ये कहना है कि कुछ 99% जो Drones या missiles जो दागे गए हैं ईरान के द्वारा, उन सभी को Israel का जो डिफेंस सिस्टम था नाकाम कर दिया है। और जैसे ही ईरान अटैक करता है Israel के ऊपर या कह ले रिटेलिएट करता है, वैसे ही जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो बढ़ चढ़कर ईरान के द्वारा अटैक को कंडेम करते हैं। इसके पहले से लगभग छह महीने से ऊपर हो गया जहां पे Israel गाजा में अटैक कर रहा। बहुत सारे ह्यूमन राइट कमीशंस ये कह रहे हैं कि जो गजा का सिचुएशन है वो काफी सीवियर है, जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो नहीं पहुंच पा रहा। लेकिन उस वक्त हम कह सकते हैं कि बढ़ चढ़कर जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो खामोश बैठा हुआ है। एज ए स्टूडेंट हम इस बहकावे में ना रहें कि ये वेस्टर्न कंट्रीज किसी के सगे हैं। ये वही यूएस है जो बढ़ चढ़कर पाकिस्तान को वेपन्स दिया करता था। ये वही यूएस है जो 1950s के दौर में पाकिस्तान को इतना सपोर्ट किया। एज ए रिजल्ट भारत को बाय डिफॉल्ट यूएसएसआर के क्लोज जाना पड़ा। कहने का मतलब है कि जब आप किसी भी देश को एक्सेस सपोर्ट करते हैं तो जो उसके ओपोनेंट होते हैं उनके पास ज्यादा कुछ ऑप्शंस रह नहीं जाता है अदर दैन कि वो भी अपने आप को मजबूत करें। जैसे ही वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर सपोर्ट करते हैं Israel को, तो वैसे ही बेंजामिन नेतन्याहू का भी हम कह ले प्रेस ब्रीफ या प्रेस नोट आता है, जहां पे वो यूएसए और अदर वेस्टर्न कंट्रीज को सपोर्ट करते हैं और उनको थैंक यू भी बोलते हैं। ये वही यूएसए है जो बढ़ चढ़कर ये क्लेम करता है कि दुनिया में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी होना चाहिए। ये वही यूएस है जिसके फॉरेन पॉलिसी का हम कह लें कि one of the most important policies में आता है कि आप सामने वाले देश को वेपन बेचेंगे। ये वही यूएस है कि अगर आप सिप्री का वेबसाइट जाके पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि top six seven arms exporting countries US के ही हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है ना कि जहां पे वॉर होता है वहां पे यूएस आपको दिखता ही दिखता है, वहां पे आपको बहुत हद तक ब्रिटेन दिखता है, वहां पे आपको बहुत हद तक फ्रांस दिखता है, क्योंकि इनका जो इकॉनमी है वो हाईली डिपेंडेंट है वेपन्स के ऊपर। एंटोनियो गुटेरेस ये यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के सिक्योरिटी जनरल हैं और हम कह सकते हैं कि यूनाइटेड नेशंस एक फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन है, या यूं कह ले कि अगर सामने वाला देश न्यूक्लियर केपेबल है और अगर वो अपनी बात पे अड़ जाए तो यूनाइटेड नेशन के पास कोई भी ऑप्शंस नहीं होते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल आप रशिया को देख लें, उसके ऊपर इतने सैंक्शंस लगाए गए हैं कि ऑलरेडी एक अलग ग्रुप क्रिएट हो गया है। और एंटोनियो गुटेरेस बीते लगभग छह महीने से इनका यही स्टेटमेंट है कि ग्लोबल टेंशन को कम होना चाहिए। सो एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद ज़रूरी होता है कि चीज़ों को हम जितना न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से देखें उतना ही ज़्यादा हमें चीज़ समझ में आएगा। और अगर हम चीज़ों में रिलीजन को डाल के अगर हम देखेंगे तो हमें जो असल मुद्दा है वो कभी समझ में नहीं आएगा। अगर दुनिया को ये लगता है कि एडोल्फ हिटलर ने जो किया था वो गलत किया था, तो एक बार जाके आप पढ़ें कि किस तरीके से फ्रेंच कॉलोनीज या ब्रिटिश कॉलोनीज में इंसानों के साथ बर्ताव किया गया था। लेकिन अगर आप आज के डेट में कोई रेजोल्यूशन लाएंगे जहां पे ब्रिटिशर्स को अगर आप अकाउंटेबल ठहराना चाहेंगे तो वो रेजोल्यूशन कहीं स्टैंड ही नहीं करता है। और हम भारतीय जितना ज्यादा हम अक्यूज करते हैं एडोल्फ हिटलर को, उसका शायद एक परसेंट भी हम जो ब्रिटिश की, जो ब्रिटिश के द्वारा एट्रोसिटीज किया गया था उसको हम एक्नॉलेज नहीं करते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.